सरिस्का से गायब टाइगर के बारे में लेटेस्ट सूचना बस इतनी है कि दो दिन से उसके पगमार्क नहीं मिल रहे हैं। इस बारे में जो भी सूचना आ रही है वह अफवाह ही है। टाइगर के फुटप्रिंट नहीं मिलने से यह दावा करना सही नहीं होगा कि वह कहां पर है। एनजेपी ऐसी कोई खबर नहीं दिखाना चाहता जिससे किसी भी तरह की अफवाह फैले, परंतु वन विभाग के सूत्रों के अनुसार अभी टाइगर के अलवर जिले के बूढ़ी बावल क्षेत्र में होने की संभावना सबसे अधिक है। टाइगर को इसी लोकेशन पर तलाश किया जा रहा है। बूढ़ी बावल के पास राबड़ का व अन्य गांवों में भी बाघ हो सकता है। यह माना जा रहा है कि यहाँ से टाइगर अलवर के सरिस्का जंगल की ओर अपने मूल ठिकाने पर भी बढ़ सकता है और रेवाड़ी जिले की ओर भी आ सकता है। रेवाड़ी जिले में साबी नदी के बांध के साथ सटे गांवों के लोगों को अभी भी सावधान रहने की जरूरत है। उन्हें खेतों में अकेले जाने से बचना चाहिए। बाघ को पहले भी पकड़ने के लिए किए गए कटरा बांधने व ड्रोन की मदद लेने के प्रयास कामयाब नहीं हो पाए। खेतों में जेसीबी घुसाकर भी बाघ तक नहीं पहुंचा जा सका। अब उसके स्वाभाविक रूप से सरिस्का की ओर बढ़ने की संभावना पर वन विभाग की उम्मीद टिकी है। हम 24 जनवरी को शाम लगभग 4 बजे यह समाचार आप तक पहुंचा रहे हैं। जो भी नई अपडेट होगी वह हम तुरंत देने का प्रयास करेंगे। टाइगर 2303 की मूवमेंट की बारीकी से जानकारी रखने वाले लोगों का मानना है कि साबी नदी इस पार यानी रेवाड़ी शहर की ओर बाघ तभी आएगा जब ये किसी तरह भटक कर बांध के साथ साथ जड़थल गांव तक पहुंच जाएगा, लेकिन इसकी संभावना काफी कम हो चुकी है। अब तो सरिस्का की ओर बढ़ने की संभावना ही सबसे अधिक है। हम आपको यह भी बता दें कि कल Shahbazpur Khalsa dedicated freight corridor के न्यू रेवाड़ी रेलवे स्टेशन और एलिगेंट सिटी सहित न जाने कितनी जगहों से बाघ के होने की भय मिश्रित सूचनाएं हमें मिली, लेकिन वन विभाग व सरिस्का की यहाँ पर सक्रिय रेस्क्यू टीम ने इन सूचनाओं की पुष्टि नहीं की। पिछले कई दिनों से चल रही अफवाहों को लेकर जब हमने सरिस्का के डिप्टी डायरेक्टर देवेंद्र प्रताप जगावत से बात हुई तो उन्होंने कहा कि अफवाहों से बचना चाहिए, इन्हीं से खौफ बढ़ता है। लेकिन साथ ही उन्होंने रेवाड़ी व अलवर जिले के उन गांवों के लोगों को सावधान रहने की सलाह भी दी जहां पर पगमार्क मिल चुके हैं।